हे गाइस तो स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Comfy Cars में। और आज का जो टॉपिक है वो ये है कि तेरह ऐसी SUVs हैं जो कि इस साल 2023 में भारतीय बाज़ार में आने वाली हैं। तो यहाँ पर नंबर वन पर आती है टोयोटा कोरोला क्रॉस। ये दोस्तों एक डीएनजीए प्लेटफॉर्म बेस्ड गाड़ी है जो कि एक बहुत ही ड्यूरेबल प्लेटफॉर्म है। 11 लाख रुपए से ये गाड़ी चालू होगी और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 15 लाख का मिल जाने वाला है। अगर बात कर लेते हैं कार के लुक्स की, तो कार का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार है। टोयोटा अपनी कार में नॉर्मल सा ही लुक्स देता है, कोई भी ज़्यादा स्टाइलिश लुक नहीं देता, लेकिन फिर भी इनकी गाड़ियाँ देखने में बहुत ही अच्छी लगती है। कार के जो इलेक्ट्रिकल्स है उनकी जो परफॉर्मेंस है वो बहुत ही अच्छी है, आपको विजिबिलिटी को लेकर कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। इंजन की बात कर लें तो इस कार में आपको मिलेगा 1.8 लीटर का पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 138 bhp की पावर और 172 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा। और इसमें आपको सिर्फ एक ही गियर बॉक्स मिलेगा जो कि है सेवन स्पीड का सीवीटी। अगर बात कर लेते हैं कार के इंटीरियर से, तो आपको एट इंच इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलेगा, steering mounted controls, dual zone climate control, six airbags, ABS EBD, blind spot monitor, engine start stop button और इस कार में आपको मून रूफ भी मिल जाता है। फाइव सीटर में ये कार अवेलेबल होती है और आप पांच लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इस गाड़ी में राइड कर सकते हो। अब अगर बात कर लें कि ये कार कब तक LAUNCH हो जाएगी, तो सितंबर 2023 में ये कार कंफर्म भारतीय बाजार में आने वाली है। नंबर टू पर आती है टाटा कर्व। ये टाटा की तरफ से आने वाली एक कूप्ड शेप एसयूवी रहेगी जो कि मार्केट में एकदम ब्रांड न्यू रहेगी। इसके टक्कर में कोई भी नहीं होने वाली है इस लुक्स में। ये टाटा का एक्स वन प्लेटफॉर्म शेयर करती है जो कि एक बहुत ही मजबूत प्लेटफॉर्म है। 12 लाख रुपए से गाड़ी चालू होगी और उसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 18 लाख रुपए का मिल जाने वाला है। अगर बात कर लेते हैं कार के लुक्स की, तो लुक्स कार का बहुत ही प्यारा है और बहुत ही अच्छा कूप शेप्ड आपको पीछे देखने को मिल जाता है। और जो कार के इलेक्ट्रिकल्स हैं वो भी बहुत ही अच्छे तरीके से वर्क कर देते हैं। कार के इंजन की बात करें तो इस कार में आपको एक ही इंजन मिलेगा जो कि है 1.2 लीटर का पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 5 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और 6 स्पीड का ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन मिल जाने वाला है। इंटीरियर से बात करें तो इंटीरियर में आपको 10 inch infotainment system, wireless charger, ADAS, dual zone climate control, three drive modes और TFT driver display आपको इस कार में मिल जाने वाला है। फाइव सीटर एसयूवी आपको अवेलेबल होगी और आप पांच लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इस गाड़ी में राइड कर लोगे। अब अगर बात कर लें कि ये कार कब तक LAUNCH हो जाएगी, तो अक्टूबर 2023 में ये कार कंफर्म भारतीय बाजार में आने वाली है। नंबर थ्री पर आती है होंडा डब्ल्यू आर वी। दोस्तों एलिवेट के LAUNCH होने के बाद से होंडा कंपनी इंडियन मार्केट में बहुत ज़्यादा एक्टिव हो चुकी है और अब वो लोग बहुत ही जल्दी एक कॉम्पैक्ट एसयूवी को LAUNCH करने वाले हैं जो कि है डब्ल्यू आर वी। ये दोस्तों अमेज के प्लेटफॉर्म पर बनाई जाएगी। सात लाख रुपए से ये गाड़ी चालू होगी और उसका जो टॉप मॉडल वो आपको तकरीबन बारह लाख रुपए के अंदर मिल जाने वाला है। अगर बात कर लेते हैं इस कार के लुक्स की, तो पुराने लुक्स से इस कार का जो अब लुक्स है वो बहुत ही चेंज कर दिया गया है और अब ये कार देखने में बहुत ही अच्छी लगती है और इसके जो इलेक्ट्रिकल्स हैं उनकी जो विजिबिलिटी है, जो फंक्शनिंग है वो भी आपको बहुत ही तगड़ी मिल जाने वाली है। अगर बात कर लेते हैं इस कार के इंजन की, तो उसमें आपको मिलेगा 1.2 लीटर का आई वी टेक पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 100 bhp की पावर और 125 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिल जाने वाला है। और इस कार में आपको सिर्फ एक ही गियर बॉक्स मिलेगा जो कि है सीवीटी ऑटोमेटिक। अगर बात कर लेते हैं इस कार के इंटीरियर से, तो अंदर आपको सेवन इंच इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलेगा, auto AC, wireless charging, drive modes, panoramic sunroof, safety के लिए six airbags, ABS, EBD, lane changing assist, ऐसे कुछ फीचर्स आपको मिल जाने वाले हैं। और आप पाँच लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इस गाड़ी में राइड कर लोगे, आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी, मतलब आप आराम से ट्रैवल कर सकते हो अपनी फैमिली के साथ में। अब अगर बात कर लें कि ये कार कब तक LAUNCH हो जाएगी, तो अगस्त 2023 में ये कार कंफर्म भारतीय बाजार में आने वाली है। नंबर फोर पर आती है डासिया डस्टर। डस्टर दोस्तों इंडियन मार्केट में कमबैक करेगी अपने नए लुक्स के साथ में और अपने नए टेक्निकल फीचर्स के साथ में। बीओ प्लेटफॉर्म पर ये गाड़ी बनाई गई है जो कि 10 लाख रुपए से ये गाड़ी चालू होगी और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 14 लाख रुपीज़ के अंडर में मिल जाने वाला है। अगर बात कर लेते हैं इस कार के लुक्स के बारे में, तो लुक्स कार का बहुत ही अच्छा कर दिया गया है पहले के मुकाबले, और जो इसके इलेक्ट्रिकल्स हैं उनको भी एडवांस बना दिया गया है, मतलब उनकी जो परफॉर्मेंस है उनको भी यहाँ पर बढ़ा दिया गया है। अगर कार के इंजन की बात करें तो उस कार में आपको दो इंजन मिलेगा। पहला आपको मिलेगा 1.2 लीटर का पेट्रोल और दूसरा आपको मिल जाने वाला है 1.5 लीटर का डीजल इंजन। फाइव स्पीड के मैनुअल ट्रांसमिशन और सिक्स स्पीड के ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में आपको ये वाली गाड़ी मिल जाने वाली है। अगर बात कर लेते हैं इस कार के इंटीरियर से, तो अंदर आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलेगा, फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिल जाने वाला टॉप मॉडल में, और लो मॉडल में आपको एनालॉग मीटर मिलेगा, engine start stop button, HUD मतलब हेड्स अप डिस्प्ले, और ये जो गाड़ी है आपको फ्रंट व्हील ड्राइव कॉन्फ़िगरेशन और ऑल व्हील ड्राइव कॉन्फ़िगरेशन में मिल जाने वाले, तो आप अपने हिसाब से पसंद कर सकते हो। और आप पांच लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इस गाड़ी में राइड कर लोगे, आपको कंफर्ट को लेकर कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। अब अगर बात कर लें कि ये कार कब तक LAUNCH हो जाएगी, तो सितंबर 2023 में ये कार कंफर्म भारतीय बाजार में LAUNCH होने वाली है। नंबर फाइव पर आती है Hyundai Santa Fe। ये दोस्तों एक फाइव सीटर एसयूवी है जो कि 12 लाख रुपए से चालू होगी और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 17 लाख रुपए के अंदर मिल जाने वाला है। कार का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार, एकदम स्पोर्टी और मस्कुलर लुक इस कार को दिया गया है और देखने में ये कार बहुत ही बल्कि लगती है। अगर कार के इलेक्ट्रिकल्स को देखें तो उनकी जो विजिबिलिटी है, जो उनकी परफॉर्मेंस, वो भी आपको ए वन क्वालिटी की मिल जाती है। कार के इंजन की बात करें तो कार में आपको एक ही इंजन मिलेगा जो कि है टू लीटर का पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको सिक्स स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन अवेलेबल कर दिया जाएगा। कार के इंटीरियर से बात करें तो कार का जो इंटीरियर है वो बहुत ही प्यारा है और जो डैशबोर्ड की फिट एंड फिनिशिंग वो भी कार की बहुत ही अच्छी है। Three sixty degree camera, blind spot monitoring, dual zone climate control, TFT driver display आपको यहाँ पर मिलेगा, heads up display, ventilated seats भी आपको मिलेगी और पैनोरामिक सनरूफ आपको इस कार में अवेलेबल कर दिया जाएगा। इंफोटेनमेंट सिस्टम का जो टच रिस्पॉन्स है वो भी बहुत ही अच्छा और उसमें आप एप्पल कारप्ले और एंड्रॉयड ऑटो कनेक्टिविटी को यूज़ कर सकते हो। आप पांच लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इस गाड़ी में राइड कर लोगे, आपको कोई भी दिक्कत इस गाड़ी में नहीं आएगी और बहुत ही बड़ा बूट स्पेस आपको यहाँ पर मिल जाने वाला है। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये कार कब तक LAUNCH हो जाएगी, तो अक्टूबर 2023 में ये कार कंफर्म भारतीय बाजार में आने वाली है। नंबर सिक्स पर आती है किया सोरेंटो। ये दोस्तों किया की तरफ से आने वाली एक बहुत ही लग्जरी और बहुत ही गुड लुकिंग कार है जो कि देखने में बहुत ही शानदार लगती है, मतलब लुक्स तो इस कार का बेस्ट पार्ट है। ये कार दोस्तों आपको फाइव सीटर और सेवन सीटर कॉन्फ़िगरेशन में मिलती है।
12 लाख रुपए से ये गाड़ी चालू होगी और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 18 लाख रुपए के अंदर मिल जाने वाला है। कार का लुक्स जैसा कि मैंने आपको बताया बहुत ही स्टाइलिश है और जो इसके इलेक्ट्रिकल्स की वर्किंग है वो भी आपको ए वन क्वालिटी की यहाँ पर मिल जाती है। आपको उनकी परफॉर्मेंस को लेकर कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। इस कार के इंजन की बात कर ले तो इस कार में आपको दो इंजन मिलेंगे। पहला आपको मिलेगा 1.6 लीटर का पेट्रोल इंजन और दूसरा आपको मिलेगा 2 लीटर का डीजल इंजन। सिक्स स्पीड के ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन और eight speed DCT automatic transmission में आपको ये वाली गाड़ी मिल जाने वाली है। इसमें आपको सिर्फ टू व्हील ड्राइव ही मिलने वाला है। अगर कार के इंटीरियर से बात करें तो अंदर दोस्तों आपको 12.3 इंच का टीएफटी ड्राइवर डिस्प्ले मिलेगा, heated steering wheel with paddle shifters, HUD मतलब heads up display, ambient lighting जो कि 64 कलर्स में आपको मिलेगी, panoramic sunroof, ventilated seats, electrically adjustable driver और को ड्राइवर सीट और मैनुअली एडजस्टेबल आपको पैसेंजर सीट्स यहाँ पर मिल जाने वाली है। और दोस्तों आप फाइव सीटर लेते हो या फिर सेवन सीटर, दोनों ही बहुत ही कंफर्टेबल है, दोनों ही स्पेशियस है। आपको कंफर्ट को लेकर कोई भी दिक्कत इस गाड़ी में नहीं आने वाली है। अब अगर बात कर लें कि ये कार कब तक LAUNCH हो जाएगी तो अक्टूबर 2023 में ये कार कंफर्म भारतीय बाजार में आने वाली है। नंबर सेवन पर आती है फोक्सवैगन एल्टस। ये दोस्तों एक सेवन सीटर एसयूवी जो कि एम क्यू बी प्लेटफॉर्म पर बनाई गई है। 10 लाख रुपए से ये गाड़ी चालू होगी और इसका जो टॉप मॉडल वो आपको तकरीबन 16 लाख रुपए के अंदर मिल जाने वाला है। कार का जो लुक्स है वो देखने में बहुत ही शानदार लगता है और जो सामने का डिजाइनिंग है वो भी बहुत ही स्टाइलिश लुक अपनी कार को दे देता है। और इस कार में आपको जो इलेक्ट्रिकल्स है वो भी आपको एकदम बेस्ट क्वालिटी के मिल जाते हैं। आपको विजिबिलिटी को लेकर कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। अगर बात कर लेते हैं इस कार के इंजन की तो कार में आपको एक इंजन मिलेगा जो कि है 1.8 लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 8 स्पीड का ऑटोमेटिक गियरबॉक्स मिल जाने वाला है। कार के इंटीरियर से बात करें तो कार का जो इंटीरियर है वो बहुत ही लग्जरी है। 12 इंच इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलेगा, voice control, 360 degree camera, dual zone climate control, auto AC, wireless phone charging, ventilated front seats और 8 वे ड्राइवर एडजस्टेबल सीट भी आपको यहाँ पर मिल जाती है। और इसका जो इंस्ट्रूमेंट कंसोल है वो आपको टीएफटी में मिलता है जो कि पूरा ही डिजिटल है और देखने में बहुत ही तगड़ा लगता है। और इस कार में आपको कुछ ड्राइव मोड्स भी मिल जाते हैं। आप सात लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इस गाड़ी में राइड कर लोगे, आपको कंफर्ट के मामले में कोई भी दिक्कत इस गाड़ी में नहीं आएगी। अब अगर बात कर लें कि ये कार कब तक LAUNCH हो जाएगी तो सितंबर 2023 में ये कार कंफर्म भारतीय बाजार में आने वाली है। नंबर 8 पर आती है निसान ज्यूक। ये दोस्तों एक 5 सीटर एसयूवी है जो कि बी प्लेटफॉर्म पर बनाई गई है। 9 लाख रुपए से ये गाड़ी चालू होगी और इसका जो टॉप मॉडल वो आपको तकरीबन 15 लाख रुपए के अंदर मिल जाएगा। अगर इस कार के लुक्स की बात कर लें तो कार का जो लुक्स है वो बहुत ही स्टाइलिश यहाँ पर दिया गया है। आप सामने से देख लो या फिर आप पीछे से देख लो, दोनों ही तरफ से ये कार जो है बहुत ही अपीलिंग लुक और बहुत ही स्टाइलिश डिज़ाइन ऑफर कर देती है। अगर कार के इलेक्ट्रिकल्स की बात करें तो वो भी आपको यहाँ पर तगड़े मिल जाते हैं, मतलब उनकी जो परफॉर्मेंस है वो आपको अच्छी खासी ही यहाँ पर मिल जाने वाली है। कार के इंजन की बात करें तो उसमें आपको एक ही इंजन मिलेगा जो कि है 1.2 लीटर का पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 5 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और 6 स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन मिलने वाला है। अगर कार के इंटीरियर से बात करें, कार का जो इंटीरियर है वो बहुत ही अच्छा है, इसकी जो फिट एंड फिनिशिंग है वो भी बहुत ही तगड़ी है।
360 डिग्री कैमरा आपको यहाँ पर मिलेगा, 10 inch infotainment system, blind spot, climate control, leatherette upholstery आपको इस गाड़ी में मिलेगी और एलसीडी इंस्ट्रूमेंट कंसोल आपको यहाँ पर इस गाड़ी में मिल जाने वाला है। और आप पांच लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इस गाड़ी में राइड कर लोगे, आपको कंफर्ट को लेकर कोई भी दिक्कत इस गाड़ी में नहीं आएगी। बहुत ही स्पेशियस यहाँ पर इस कार को बनाया गया है। अब अगर बात कर लें कि ये कार कब तक LAUNCH हो जाएगी तो अगस्त 2023 में ये कार कंफर्म भारतीय बाजार में आने वाली है। नंबर नाइन पर आती है होंडा पायलट। ये दोस्तों होंडा की तरफ से आने वाली एक सेवन सीटर एसयूवी रहेगी और इस कार का जो लुक्स है वो बहुत ही तगड़ा है, बहुत ही ऊंची सी ये गाड़ी है, बोल्ड दिखती है दिखने में और इसका जो टक्कर है वो X U V seven double O से होने वाला है। यहाँ पर ये जो गाड़ी है थोड़ी सी लग्जरी है, आपको तेरह लाख रुपए से ये गाड़ी चालू मिलेगी और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन इक्कीस लाख रुपए के अंदर मिल जाने वाला है। कार के जो इलेक्ट्रिकल्स हैं उनकी जो फंक्शनिंग है वो भी आपको यहाँ पर अच्छी खासी मिल जाती है। अगर कार के इंजन की बात करें तो इसमें आपको एक इंजन मिलता है जो कि है टू लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको एट स्पीड का ऑटोमेटिक गियरबॉक्स मिल जाने वाला है और इस गाड़ी में आपको फोर व्हील ड्राइव सिस्टम मिलने वाला है। अगर कार के इंटीरियर से बात करें तो कार का जो इंटीरियर है वो बहुत ही लग्जरी है। नाइन इंच इंफोटेनमेंट सिस्टम आपको मिलेगा, T F T driver display, riding modes भी आपको यहाँ पर इस कार में ऑफर कर दिए जाएंगे, auto emergency braking, dual zone climate control, air purifier, arm rest, power adjustable seats और एडेस सेंसर्स भी आपको इस कार में मिल जाने वाले हैं। और आप सात लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इस गाड़ी में राइड कर लोगे, आपको कंफर्ट को लेकर कोई भी दिक्कत नहीं आएगी क्योंकि ये जो गाड़ी है बहुत ही बड़ी है, बहुत ही स्पेशियस है, तो आप आराम से अपनी फैमिली को लेकर इस कार में ट्रैवल कर सकते हो। अब अगर बात कर लें कि ये कार कब तक LAUNCH हो जाएगी तो दोस्तों नवंबर 2023 में ये कार कंफर्म भारतीय बाजार में आने वाली है। नंबर टेन पर आती है स्कॉडा कोडियक। ये दोस्तों एक सेवन सीटर एसयूवी रहेगी जो कि दिखने में बहुत ही शानदार और मस्कुलर है। तेरह लाख रुपए से गाड़ी चालू होगी और बाईस लाख रुपए के अंदर आपको इसका टॉप मॉडल मिल जाने वाला है। एम क्यू बी प्लेटफॉर्म पर इस गाड़ी को डिज़ाइन किया गया है जो कि बहुत ही ड्यूरेबल प्लेटफॉर्म है। अगर कार के इंजन की बात करें तो बहुत ही बड़ा इंजन आपको यहाँ पर ऑफर कर दिया जाता है, 2.2 लीटर का पेट्रोल इंजन जिसमें आपको 8 स्पीड का ऑटोमेटिक गियरबॉक्स मिल जाता है। अगर कार के इंटीरियर से बात कर लें तो आपको एडैस सेंसर्स यहाँ पर ऑफर किए जाते हैं, 12 इंच इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलता है, voice control, 360 degree camera, dual zone climate control, auto AC, wireless phone charging, ventilated front seats और आपको 8 वे एडजस्टेबल ड्राइवर सीट्स मिलती हैं और पैसेंजर सीट्स भी आपको एडजस्टेबल मिल जाती हैं जो कि है मैनुअली। और टी एफ टी ड्राइवर डिस्प्ले आपको यहाँ पर ऑफर कर दिया जाता है। गाड़ी लेंथ में बहुत ही लंबी है, बहुत ही स्पेसियस है, तो आपको बैठने में भी कोई भी दिक्कत नहीं आएगी अपने परिवार के साथ में और आप सात लोगों को बैठकर आराम से कंफर्टेबल तरीके से अपनी फैमिली को ट्रैवल करवा सकते हो। कोई भी दिक्कत आपको कंफर्ट को लेकर नहीं आएगी। अब अगर बात कर लें कि ये कार कब तक LAUNCH हो जाएगी तो अक्टूबर 2023 में ये कार कंफर्म इंडियन मार्केट में LAUNCH होने वाली है।
नंबर 11 पर आती है Hyundai Palisade। ये Hyundai की तरफ से आने वाली एक बहुत ही लग्जरी कार है जो कि आपको एकदम राजा महाराजा वाली फील देगी। अगर बात कर लेते हैं इस कार के सीटिंग कैपेसिटी की तो सेवन सीटर और एट सीटर कॉन्फ़िगरेशन में ये गाड़ी आएगी। दोस्तों इस कार की जो प्राइसिंग वो 20 लाख रुपए से चालू होने वाली है और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 28 लाख रुपीस के अंदर में मिल जाएगा। कार का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार है, कार देखने में बहुत ही लग्जरी लगती है और इसके जो इलेक्ट्रिकल्स हैं वो भी आपको एकदम टॉप क्वालिटी के मिल जाने वाले हैं। कार के इंजन की बात करें तो कार में आपको 2 लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन मिलेगा जिसमें आपको 10 स्पीड ऑटोमेटिक गियर बॉक्स अवेलेबल कर दिया जाने वाला है। कार के इंटीरियर से बात करें तो कार का जो इंटीरियर वो बहुत ही लग्जरी है। 10.25 इंच का आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलेगा और 10.25 इंच का आपको एलसीडी इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिलने वाला है। ब्लाइंड स्पॉट आपको इस कार में मिलेगा, एचयूडी मतलब heads up display, 360 degree camera, air purifier, dual zone climate control, dual auto AC, drive modes, wireless charging, ADAS sensors और भी बहुत सारे फीचर्स आपको सेफ्टी रिलेटेड और बहुत ही तगड़े फीचर्स आपको इस कार में ऑफर कर दिए जाएंगे। और आप सात लोग या फिर आठ लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इस गाड़ी में राइड कर सकते हो, आपको कंफर्ट को लेकर कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। अब अगर बात कर लें कि ये कार कब तक LAUNCH हो जाएगी तो नवंबर 2023 में ये कार कंफर्म भारतीय बाजार में आने वाली है। नंबर 12 पर आती है टोयोटा हाईलैंडर। ये दोस्तों एक एट सीटर एसयूवी जो कि जीए के प्लेटफॉर्म पर बनाई गई है। 80% एमिशन फ्री ड्राइविंग कार है ये, जो कि 20 लाख रुपए से चालू होगी और इसका जो टॉप मॉडल वो आपको तकरीबन 28 लाख रुपए के अंदर मिल जाने वाला है। कार का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार है। टोयोटा यहाँ पर अपनी कार को बहुत ही सिंपल लुक देती है जो कि देखने में बहुत ही प्यारा लुक अपनी कार को दे देती हैं और कार के जो इलेक्ट्रिकल्स हैं वो भी आपको टॉप क्वालिटी के मिल जाते हैं। अगर कार के इंजन की बात करें तो आपको 2.4 लीटर का पेट्रोल हाइब्रिड इंजन इस कार में ऑफर किया जाएगा जो कि 8 स्पीड ऑटोमेटिक गियर बॉक्स के साथ आने वाला है। अगर कार के इंटीरियर से बात करें, कार का इंटीरियर बहुत ही तगड़ा है। Heated and ventilated front seats आपको मिल जाती हैं। फ्रंट व्हील और फोर व्हील ड्राइव आपको कॉन्फ़िगरेशन इस कार में मिलता है ऑप्शनल में। 12.3 इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलेगा और 12.3 इंच का आपको ड्राइवर क्लस्टर इस कार में मिल जाने वाला है। डुअल जोन क्लाइमेट कंट्रोल आपको इस कार में मिलेगा, एडैस सेंसर्स मिल जाते हैं, ब्लाइंड स्पॉट और ऑल व्हील ड्राइव आपको इस कार में सिस्टम मिल जाता है और जो इसकी वेंटिलेटेड सीट्स हैं वो आपको सभी में देखने को मिलती हैं। आप आठ लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इस गाड़ी में राइड कर लोगे। स्पेस के मामले में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी क्योंकि ये जो कार है वो बहुत ही स्पेसियस है, बहुत ही बड़ी है। तो आप आराम से कंफर्टेबल होकर अपनी गाड़ी को, मतलब अपनी फैमिली के साथ इस गाड़ी में ट्रैवल कर सकते हैं। अब अगर बात कर लें कि ये कार कब तक LAUNCH हो जाएगी तो नवंबर 2023 में ये कार कंफर्म इंडियन मार्केट में LAUNCH होने वाली है। नंबर 13 पर आती है जीप चेरोकी। ये दोस्तों एक 5 सीटर लग्जरी एसयूवी है जो कि फिएट के कॉम्पैक्ट वाइड प्लेटफॉर्म पर बनाई गई है। 21 लाख रुपए से ये गाड़ी चालू होगी, मतलब 21 लाख रुपीस और इसका जो टॉप मॉडल वो आपको तकरीबन 29 लाख रुपीस के अंदर में मिल जाने वाला है। कार का जो लुक्स है वो देखने में बहुत ही शानदार लगता है। आपको लुक्स को लेकर कोई भी कंप्लेन इस कार में नहीं आएगी।
और इसके जो इलेक्ट्रिकल्स की वर्किंग है वो भी आपको बहुत ही तगड़ी यहाँ पर मिल जाती है। टू लीटर का पेट्रोल इंजन आपको इस कार में ऑफर किया जाता है जो कि एट स्पीड गियर बॉक्स के साथ आता है ऑटोमेटिक में। अगर बात कर लेते हैं इस कार के इंटीरियर से तो अंदर आपको 8.4 इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलेगा, टीएफटी ड्राइवर क्लस्टर मिलेगा जिसकी जो विजिबिलिटी है, जो क्वालिटी है वो बहुत ही अच्छी है। Dual zone climate control, auto AC, ADAS sensors भी आपको इस कार में मिलेंगे और पैनोरामिक सनरूफ आपको इस गाड़ी में ऑफर कर दिया जाने वाला है। और दोस्तों आप पांच लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इस गाड़ी में राइड कर लोगे, आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। डैशबोर्ड की जो फिट एंड फिनिशिंग है कार की वो भी बहुत ही तगड़ी है। अब अगर बात कर लें कि ये कार कब तक LAUNCH हो जाएगी तो सितंबर 2023 में ये कार कंफर्म इंडियन मार्केट में LAUNCH होने वाली है। बाकी दोस्तों आप कमेंट करके बताओ कि आप इन तेरह गाड़ी में से कौन सी गाड़ी को लेना पसंद करोगे या फिर आपको कौन सी गाड़ी यहाँ पर सबसे ज़्यादा पसंद आई है। तो उम्मीद है कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक करो, शेयर करो और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही वीडियोस लाता रहता हूँ। अभी के लिए thanks, till then wait for my new upcoming videos.